Хэлло Френдс, आज कि तिरह विडियो बात करेंगे मोटो के एक नए 5G स्मार्टफोन के बारे में जो कि मोटोरोला का ये एक नए 5G स्मार्टफोन है तो इस फोन के नाम रखा गया है मोटो जी 64 और इस smartphone के दो color, दो variant और इस phone का price दोनों variant के वो सब कुछ और सारे के सारे features को इस वीडियो में किक करके जानेंगे तो जो लोग भी I learn take YouTube चैनल पर पहली पर रहे हैं, पहली पर वीडियो देख रहे हैं, प्लीज चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करके और इस वीडियो के थम्स अप एक लाइक जरूर कर फ्रेंड्स, Moto G64 के जनरल features में आप लोगों को इसके अंदर Android version 14 को देहने को मिलेगा, Custom UI, My UX का देहने को मिलने वाला है, और इस फोन के अंदर Dual GSM plus GSM SIM card लगा सकते हैं, दोनो SIM card Nano plus Nano होगा, और ये 5G supported है, voltage supported भी है, तो इस फोन के अंदर ये जो voltage supported है, बेस्ट फिचर दिया अगया है आप लोगों के लिए, performance में chipset की बात करें तो media tech, dimensity 7025 का देखने को मिलेगा, attitude score की बात करें तो close to 500K तक का attitude score है, octa core 2.5 GHz का है और graphics IMG का BXM 8256 का देखने को मिलेगा, अब बात करें इसके next feature, display size की display type की, तो इसके अंदर IPS LCD display देखने को मिलेगा, इस phone के अंदर और screen size 6.5 inches का होगा, 1080 से लेकर के 2400 पिक्सेल का full HD+, आप लोगों को display देखने को मिलने वाला है, gorilla glass version 3 का आप लोगों को इस phone के अंदर protection देखने को मिलेगा, जो की punch hole display और 120 Hz का आप लोगों को refresh rate भी देखने को मिलने वाला है, इस phone के अंदर, design की बात करें तो इस phone का height होगा 161 mm, width इसका 73.82 mm, thickness 8.89 mm और weight की बात करें इस phone के तो 192 ग्राम का ये phone available है, इस phone में 3 color है, mint, green, parallel, blue, ice, lily, और अब इस phone में water is palace proof है, और ये drugness, dust proof भी है, बात करें इस phone के camera features की, तो इसके अंदर main, dual camera दिये गा है, इस phone के अंदर, 50 megapixel का wide angle camera, 8 megapixel का ultra wide angle camera, और image resolution की बात करें तो 8150 से लेकर के 6150 पिक्सेल का आप लोगों को image resolution इस phone में देखने को मिलेगा, shooting modes की बात करें तो आप लोग continuous shooting कर सकते हैं, high dynamic range mode दे गया है, यानि की HDR, और burst mode भी दिया गया है, macro mode भी आप लोगों को इस phone में वीडियो recording करने के time प camera features की बात करें इस phone के तो 8X digital zoom है, auto flash है, face detection है, और touch to focus option दिया गया है, filters आप लोग लागा सकते हैं, custom watermark set कर सकते हैं, और अब बात करें इस phone के video recording से related, तो इस phone के अंदर आप लोगों को 1920 से लेकर के 1080 पिक्सेल में आप लोग 30 एपेस में video recording कर सकते हैं, main primary camera से, video recording features की बात करें तो dual video recording का भी option दिया गया है, यानि कि पीछे के कुछ record कर रहें, मैं जो बोल रहा हूँ, चाहते हो भी record हो तो अब आप लोग easily कर पाएंगे, selfie camera की बात करें तो 16 megapixel का wide angle camera दिया गया है, front side में, video recording की बात करें, front selfie camera से तो 1920 से लेकर के 1080 पिक्सेल में 30 fps पे video recording कर सकते हैं, बात करें बैटरी की, तो 6000 mh की लीप पॉलीमर का non-remiable battery दी गए है, टर्बो क्वीक चार्जिंग है, जो कि 33 watt का adapter है, 50% सिर्फ 33 minutes में हो जाता है, और इस USB Type-C का cable आप लोगों के phone में लिंक और लगेगा, और बात करें इस phone के storage की, तो इस phone के अंदर 128 GB, 256 GB का internal storage है, 1 TB तक आप लोग expand कर सकते हैं, और 8 GB का RAM इस phone में आप लोगों के लिए दिया गया है, और यह OTG supported भी है, इसी इसका भी आप लोग ध्यान लगना बात करें, device के security से related, तो यह side में fingerprint sensor का option दिया गया है, जिससे आप अपने mobile को unlock कर सकते हैं, या किसी आप को lock या unlock करने के लिए यूज कर सकते हैं, friends अब बात करें इस phone के next feature, multimedia की, तो इसमें Dolby का Atmos, stereo speaker यानि की dual speaker का option दिया गया है, FM radio है, loud speaker कर सकते हैं, और audio jack 3.5 mm का दिया गया है, friends, Moto G64 के अब दोनों variant और price के भी बारे में अब जानने का स प्राइज होगा 14,756 रुपए ऑन वर्ड्स, 256 GB, 12 GB रेम वाले phone का प्राइज होगा 16,599 रुपए ऑन वर्ड्स, Moto G64 को जो लोग बाय करना चाते हैं, मैंने link Amazon का नीचे description में दे दिया है, click करते हैं सिदा आप लोग Amazon पर पहुच जाएंगे, और easily आप लोग बाय कर पाएं प्राइज देख रहेते हैं प्ली चर्ण को सपोर्ट करें सब्सक्राइब करके और इस वीडियो के एक थम से अपक लाइक जरू करें